अज़ो वाट्सब गाइस नुजटूब हीर और आज हम लोग बात करने वाले हैं टैन फैक्स ऑन इजुकु मेडियोरिया है यह एक डेट सीरीज है जिसको में रिवेव करने की नाका में आप कोशिश कर रहा हूं इस चैनल पे सो लेट्स बेगेन नमबर वन इजुकु मेडियोरिया अपना बड़े इचिगो कुरो साकी के साथ शेयर करता है और जो कि दोनों की परस्नेलिश्टी से मैच करता है कि दोनों भी कोई स्पेशल नहीं है दोनों ही एक हाई स्कूलर रहते है और जिनके पास कोई स्पेशल अब अबिटेबल का मिक्स्चर रहता है फैक्ट नमबर थ्री इजुकु मिडोरिया का फर्स अपिरियंस हुआ था वन शॉट मैंगा में जिसमें उसको इजुकु के बजाए जैक मिडोरिया का नाम मिला था फैक्ट नमबर फॉर इजुकु वस सपोस्ट तो भी क्वर्क लेस स् किन एनिमे एडेपटेशन में इसकी स्टोरी बदल दी गई है जिससे ओडियंस रिलेट कर पाएं फैक्ट नमबर फाइ उसका निगनेम एक अच्छी ओरिजिन से नहीं डिपेंड किया जाता है बाकु गो उसको डेकु इसलिए बुलाता है ताकि वो एक वुडन पपेट के नाम पे रिजेंबल करता है और उरारा का के अनुसार डेकु का मतलब है तुबी एबल टू डू फैक्ट नमबर सिक्स उसकी पॉपुलरिटी काफी ड्रॉप हो चुकी है बाइब कमपेर टू दे अधर केरेक्टर्स ओफ आफ माई हीरो एकेडमिया फैक्ट नमबर सेवेन उसका रियल नाम पूरे पंस के उपर डिपेंड है जो की लिटरली ट्रांसलेट करता है अग्रीन वैली इज और इजू का मतलब है वन स्टन टू गो ओन फैक्ट नमबर एट इजुकु मिडोरिया सेवेंट रैंक हुआ था एंटरंस एक्जाम में और लास्ट रैंक हुआ कोर्क अप्रिसियेशन टेस्ट में फैक्ट नमबर नाइन इजुकु मिडोरिया का रैफेरेंस काफी हद तक लेजंड ऑफ जेल्डा के उपर बेस्ट किया गया है वो दिखने में कमजो दखता है लेकिन एक स्ट्रॉंग पंच मार सकता है फैक्ट नमबर टैन इजुकु के बाल लिटरली ब्रॉकली के उपर बेस किये गए है तो याइस डैट सिट फॉर टूडे गाइस मैं अगली वीडियो में वापिस मिलूंगा एक और फैक्ट के साथ तब तक के लिए लाइक करना शेयर करना और कॉमेंट करना अंटिल देन स्नुजी टूप चाओ